Welcome to Saravagi classes. प्रिय विद्यार्थियों, कल हमने मनोविज्ञान क्या है, मनोविज्ञान को साइकी प्लस लोगोस यानी कि आत्मा के अध्ययन से अभिप्रोत करते हुए मनोविज्ञान को परिभाषित किया। विभिन्न मनोवैज्ञानिकों द्वारा दी गई परिभाषाओं का स्पष्टीकरण जाना कि किन परिभाषाओं में क्या छिपा हुआ है, क्या वास्तविक सत्य है। लेकिन हमारा जो मेन उद्देश्य था शिक्षा मनोविज्ञान। शिक्षा मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है, जिसमें बालक में हम व्यवहारगत परिवर्तन करते हैं। पहले हम ट्रेनिंग देते हैं तो ट्रेनिंग में जो प्यूपिल टीचर होता है उसका एक व्यवहारगत परिवर्तन होता है। इसी परिप्रेक्ष्य में आज हम शिक्षा मनोविज्ञान, जो व्यावहारिक मनोविज्ञान है हमारा, उसको अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने कैसे परिभाषित किया, आए देखें। नंबर वन है डब्ल्यू बी कॉलस्निक। कॉलस्निक ने शिक्षा मनोविज्ञान, मनोविज्ञान के सिद्धांत और अनुसंधान का शिक्षा में प्रयोग है, यानी कि जो मनोविज्ञान विषय चला आ रहा है उसकी जो थ्योरी है और उनके द्वारा जो रिसर्च किए गए उनको शिक्षा में अप्लाई किया गया, अप्लाई करने वाला प्रयोग है। अथवा और दूसरी परिभाषा उन्होंने बताई कि शिक्षा मानव की शक्तियों तथा उसमें निहित योग्यताओं का विकास है। जो एबिलिटीज है, जो पावर है, उसका डेवलपमेंट शिक्षा है। शिक्षा हमारा वह अस्त्र है जो हमें हमारी एबिलिटी का विकास करने में सहायक है। तो इस प्रकार से डब्ल्यू बी कॉलस्निक महोदय ने दो प्रकार से शिक्षा मनोविज्ञान को परिभाषित किया और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कॉलस निम्न में से कौन सी परिभाषा किसके द्वारा दी गई है, वहां आपको आइडेंटिफाई करना होता है। वहां कॉलस्निक, जुड, नन, टैगोर, प्लेटो कुछ भी लिखा रहे, चार ऑब्जेक्टिव होते हैं, उनमें से उस परिभाषा को आपको आइडेंटिफाई करना होता है। तो विद्यार्थियों बहुत अच्छे से उनकी सार गर्भित बात है, क्योंकि मिलती जुलती भी होती है परिभाषाएं आपस में, क्योंकि ये तो सब मनोविज्ञान की। फिर टीपी नन महोदय ने जो परिभाषा दी है कि शिक्षा व्यक्तित्व का पूर्ण विकास है, जिससे वे मानव जीवन में अपनी सर्वोत्तम क्षमता के अनुसार मौलिक योगदान दे सके। पर्सनैलिटी डेवलपमेंट से कहा कि शिक्षा व्यक्तित्व का पूर्ण विकास है, जो हमारी पर्सनालिटी है उसका परफेक्शन है, जिससे वे मानव जीवन में अपनी सर्वोत्तम क्षमता, अपनी ज़्यादा से ज़्यादा जो कैपेसिटी है, एबिलिटी है, उसके अनुसार मौलिक योगदान दे सके देश को, विश्व को, राष्ट्र को, राज्य को, पड़ोस परविश को, क्या उसका कंट्रीब्यूशन रहे, इस पे नन महोदय ने ज़ोर दिया, परिभाषित करते। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, जिसे हम बापू कहते हैं, राष्ट्रपिता कहते हैं, मोहनदास करमचंद गांधी पूरा नाम है। तो हमारे गांधी जी जो हमारे भारत के प्रिय पिता हैं, उन्होंने कहा शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक एवं मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क एवं आत्मा के सर्वोत्तम अंश की अभिव्यक्ति है। उन्होंने एक्सप्रेशन से कहा कि हम कुछ भी हैं वो हमारे से झलक जाना चाहिए, हमारा जो एक्सप्रेशन है, हमारी जो अभिव्यक्ति है वो अच्छी हो, यही शिक्षा है। तो उन्होंने कहा शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक, जो बालक होता है वही बड़ा होता है, मनुष्य की शरीर, मस्तिष्क एवं आत्मा, मस्तिष्क एवं आत्मा को जोड़ा है कि सर्वोत्तम अंश की अभिव्यक्ति है। कौन? शिक्षा। फिर गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, इन्होंने तो शिक्षा से इतने समर्पित थे कि शांति निकेतन की स्थापना की, तो उनके गुरुदेव की उपाधि है और नाम रविंद्रनाथ टैगोर है। उच्चतम शिक्षा वही है जो हमें केवल सूचना ही नहीं बल्कि वह हमारे जीवन के संपूर्ण पक्षों में समन्वय उपस्थित करती है। मतलब ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नहीं, IT नहीं है कि हम बहुत डेवलप हो गए, नेटवर्क हो गया, टेलीकॉन्फ्रेंस हो गई है। तो ये कह रहे हैं कि उच्चतम शिक्षा वही है जो हमें केवल सूचना ही नहीं बल्कि वह हमारे जीवन के संपूर्ण पक्षों में, जितने भी हमारे पक्ष विपक्ष, जितने भी जो हमारे फेवर है, में समन्वय उपस्थित करती, कोऑर्डिनेशन डेवलप करती। समन्वय का मतलब अंग्रेजी वर्जन है कोऑर्डिनेशन। जैसे अपन प्लानिंग करते हैं कि आपकी प्लानिंग क्या है, ऑर्गेनाइजेशन क्या है, डिसीजन क्या है, है ना, प्रॉब्लम हाइपोथेसिस के बारे में, तो समन्वय उपस्थित करती वही शिक्षा है। जॉन डिवी, डिवी महोदय ने, डिवी ने कहा कि शिक्षा व्यक्ति की उन सभी योग्यताओं का विकास है जिनके द्वारा वे अपने वातावरण पर नियंत्रण करने की क्षमता प्राप्त करता है तथा अपनी संभावनाओं को पूर्ण करता है। जॉन डीवी के मतानुसार शिक्षा व्यक्ति की उन सभी योग्यताओं का विकास है। मतलब पढ़ना कोई बड़ी बात नहीं, केवल अपन पढ़ लें, स्नातक हूं, स्नातकोत्तर हूं। वो कहता है कि शिक्षा का मतलब अलग अलग रूप है। व्यक्ति की उन सभी योग्यताओं का विकास है जिनके द्वारा वे अपने वातावरण पर नियंत्रण करने की क्षमता प्राप्त करता है तथा अपनी संभावनाओं को पूर्ण करता है। जितनी भी पॉसिबिलिटीज है, जो काल्पनिक महल, जो काल्पनिक बातें, जो विचार हमारे मन मस्तिष्क में उभरते हैं, उनको वो पूर्ण करता है, वही सच्ची शिक्षा है। प्लेटो जो दार्शनिक भी थे, प्लेटो अरस्तु, है ना, तो प्लेटो ने कहा कि शारीरिक, मानसिक तथा बौद्धिक विकास की प्रक्रिया ही शिक्षा है, यानी कि फिजिकल, मेंटल एंड इंटेलेक्चुअल। तो फिजिकल, मेंटल, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट Education is a process of development of physical, mental and intellectual. Education is a process, not a product. Education तो प्रोसेस यही है, लेकिन उन्होंने बताया कि एजुकेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें विकास के लिए उसका शारीरिक विकास हो, उसका मानसिक विकास हो, बौद्धिक। यानी कहने का मतलब प्लेटो महोदय ने कहा कि बालक का सर्वांगीण विकास होना चाहिए और वो सर्वांगीण विकास शारीरिक हो, स्वस्थ शरीर नहीं होगा तो हम बिल्कुल निर्बल हैं। यदि हमारा मानसिक जगत सही नहीं है तो हम कमजोर हैं, बौद्धिक नहीं है, बुद्धि से बड़ा कोई बल ही दुनिया में नहीं है। तो प्लेटो ने दर्शन के द्वारा अपने ओतप्रोत विचार से शिक्षा मनोविज्ञान को परिभाषित जो परिभाषा दी है, उन्होंने कहा कि शारीरिक, मानसिक, भौतिक विकास की प्रक्रिया ही शिक्षा है। नेक्स्ट पैस्थोलॉजी। पैस्थोलॉजी ने कहा शिक्षा मनुष्य की आंतरिक शक्तियों का स्वाभाविक समन्वित तथा प्रगतिशील है। स्वाभाविक का मतलब व्यवस्थित, जो अरेंज है। स्वाभाविक का अपन दूसरा वर्जन व्यवस्थित भी लिख जैसे अरेंजमेंट कहते हैं, समन्वित तथा प्रगतिशील विकास है। रेमंड महोदय ने कहा शिक्षा विकास की वह प्रक्रिया जिसमें मनुष्य बचपन से प्रौढ़ता की ओर प्रगति करता है, बचपन से पढ़ प्रौढ़ता, एडल्ट, एडल्टली की ओर प्रगति करता है। स्किनर महोदय, सीई स्किनर, सीई स्किनर ने कहा कि शिक्षा मनोविज्ञान मानवीय व्यवहार का शैक्षिक परिस्थितियों में अध्ययन करता है। जो ह्यूमन बिहेवियर है हमारा, उसको शिक्षा की जो हमारी सरकमस्टांस है, जो हमारी प्रॉब्लम है, जो हमारी परिस्थितियाँ हैं, उसका अध्ययन करता है। Crow M Crow, Crow and Crow ने कहा शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभवों का वर्णन और व्याख्या करता है, वर्णन और व्याख्या करता है। नाल व अन्य, नाल व अन्य, नाल और उसके साथियों ने शिक्षा मनोविज्ञान मुख्य रूप से शिक्षा की सामाजिक प्रक्रिया से परिवर्तित या निर्देशित होने वाले मानव व्यवहार के अध्ययन से संबंधित है। तो इस प्रकार से बहुत सारे मनोवैज्ञानिकों ने परिभाषित किया। इसके अलावा स्वारे तथा टेलपोर्ट थे। स्वारे और टेलपोर्ट ने कहा कि शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य संबंध सीखने से है। यह मनोविज्ञान का वह अंग है जो शिक्षा के मनोवैज्ञानिक पहलुओं के वैज्ञानिक खोज से विशेष रूप से संबंधित है। तो स्वारे और टेलपोर्ट ने थोड़ी लंबी परिभाषा दी कि मुख्य संबंध क्या है। फिर जेएम स्टीफन, जेएम स्टीफन ने कहा कि शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षणिक प्रगति के परिवेश का मनोवैज्ञानिक अध्ययन है। इंसाइक्लोपीडिया ऑफ एजुकेशन रिसर्च शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध सीखने में मानवीय तत्व से ह्यूमन एलिमेंट क्या है, जो हमारे जितने भी कहते हैं ना मौलिक, हमारे नैतिक मूल्य जो होते हैं, उस प्रकार से नैतिक मूल्य जो है 83 है करीब, तो बहुत एनसीईआरटी में आपको अलग बताएंगे, एसआईआरटी आपको अलग बताएगी, है ना। फिर एंडरसन महोदय ने शिक्षा मनोविज्ञान को परिभाषित किया। शिक्षा मनोविज्ञान अध्ययन योग्य एक विषय है, तो ज्ञान का एक क्षेत्र है, ज्ञान के एक क्षेत्र से सामाजिक प्रक्रिया के नियमों तथा सिद्धांतों का ढांचा है, उपकरणों और तकनीकी का एक समूह है और अनुसंधान का एक क्षेत्र है। तो इस प्रकार से एंडरसन महोदय ने परिभाषित किया। सी एच जुड जुड का भी नाम है, जुड महोदय ने शिक्षा मनोविज्ञान का कार्य जन्म से लेकर परिपक्व अवस्था तक विभिन्न परिस्थितियों में हम जब गुजरते हुए व्यक्ति में होने वाले परिवर्तनों की व्याख्या करता है। कौन? जुड महोदय ने कहा। प्रोफेसर ट्रो ने, प्रोफेसर जी डब्ल्यू ट्रो पूरा नाम है, शैक्षणिक परिस्थितियों का मनोवैज्ञानिक अध्ययन करना ही शिक्षा मनोविज्ञान है। शिक्षा नियंत्रित वातावरण में मानव विकास की क्रिया है। तो इस प्रकार से अलग अलग शिक्षा मनोविज्ञान को परिभाषित किया हमारे मनोवैज्ञानिकों ने, और भी परिभाषाएँ जो जो हमारे सामने आएगी हम उनको जोड़ते हुए चले जाएँगे। इसके अलावा कल हमने मनोविज्ञान की शाखाओं के बारे में पढ़ा था कि शाखाएँ वैसे नॉर्मली 15 लिखी होती, कहीं 12 है, कहीं 13 है, लेकिन जो जो सब्जेक्ट्स है हमारे उससे वो बहुत सारी रिलेटेड है। तो मैंने आपको बताया कि जनरल साइकोलॉजी सामान्य मनोविज्ञान, एबनॉर्मल साइकोलॉजी असामान्य मनोविज्ञान, चाइल्ड साइकोलॉजी बाल मनोविज्ञान, किशोर मनोविज्ञान एडल्ट साइकोलॉजी, वैयक्तिक मनोविज्ञान इंडिविजुअल साइकोलॉजी, समाज मनोविज्ञान सोशल साइकोलॉजी, एनिमल साइकोलॉजी है ना, experimental psychology, analytical psychology, original psychology, developmental psychology, physical psychology, elderly जो अप्रोड वर्ड है वह एडल्ट भी एल्डरली, व्यवहारिक में behavioural psychology, educational psychology, clinical psychology, औद्योगिक इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी, परामर्श में काउंसलिंग साइकोलॉजी, सामुदायिक में कम्युनिटी साइकोलॉजी और तुलना में कंपैरेटिव साइकोलॉजी और मानवीय मनोविज्ञान में ह्यूमनिस्टिक साइकोलॉजी। अब इसके अलावा और जो जो सब्जेक्ट्स होते हैं हमारे, जैसे बायोलॉजी है तो बायोलॉजिकल साइकोलॉजी, अब संज्ञानात्मक मनोविज्ञान पढ़ते हैं तो कॉग्निटिव के बारे में आता है, और यदि आलोचना करते हैं तो क्रिटिकल साइकोलॉजी है, और फॉरेंसिक लैब से रिलेटेड है फॉरेंसिक तो फॉरेंसिक साइकोलॉजी है, और यदि हम वैश्विक मनोविज्ञान के बारे में प्रश्न करते हैं तो ग्लोबल साइकोलॉजी है, और यदि हम स्वास्थ्य मनोविज्ञान पढ़ते हैं तो हेल्थ साइकोलॉजी है, और यदि हम विधिक मनोविज्ञान पढ़ते हैं तो लीगल साइकोलॉजी है, और यदि हम व्यावसायिक स्वास्थ्य मनोविज्ञान पढ़ते हैं तो ऑक्यूपेशनल हेल्थ साइकोलॉजी है, यदि हम संख्यात्मक पढ़ते हैं तो qualitative quantitative sorry quantitative psychology है, और यदि हम गणित पढ़ते हैं तो मैथमेटिकल साइकोलॉजी है, और यदि हम विद्यालय मनोविज्ञान जिसको हम एजुकेशन तो ही है तो उसको स्कूल दे, नाम दे दिया, और यदि पर्यावरण में मनोविज्ञान का सहारा लेते हैं तो एनवायरमेंटल साइकोलॉजी है, और यदि योगा के अंदर भी, योगा भी एक अपने आप में स्टडी है, अध्ययन का एक क्षेत्र है, तो उसमें योगा साइकोलॉजी। तो इस प्रकार से मनोविज्ञान की करीब तीस पैंतीस चालीस जो शाखाएँ हमारे सामने उभर करके आती है वर्तमान समय में। तो प्रिय विद्यार्थियों, आपको इस रिलेटेड बहुत सारी जानकारी हम आपको बताते हैं। अब आगे अपन जो है इसके बाद अधिगम, क्योंकि बहुत सी बार जो किताबें होती है हमारे पास में उसमें सीधा लिखा था not psychology, अधिगम का मनोविज्ञान। जैसे जो डॉक्टर रामपाल सिंह जी थे जियालाल इंस्टीट्यूट के अंदर, उनके द्वारा जो लिखित पुस्तक है उसमें लिखा है अधिगम का मनोविज्ञान, यानी कि Edu psychology is proportional to learning, learning के बिना साइकोलॉजी अधूरा है। तो लर्निंग को इतना वजन दिया कि उन्होंने अपनी पुस्तक का नाम ही दिया अधिगम का मनोविज्ञान। बाकी शिक्षा मनोविज्ञान भी देते हैं, कॉमन तो यही होता है कि माथुर की किताब ऐसे माथुर शिक्षा मनोविज्ञान दिखा है, और किसी किताब है उस पर लिख दिया शिक्षा एवं अधिगम के मनोसामाजिक आधार, लेकिन उन्होंने साफ लिखा अधिगम का मनोविज्ञान। तो अधिगम जो वर्ड है वो अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। वर्ड लिखा आपने अधिगम या सीखना, और अंग्रेजी वर्जन है लर्निंग। क्या है? लर्निंग। तो एक तो पहले इस वर्ड से कंफ्यूजन होता है कि अधिगम या सीखना, जिसको अपन आम भाषा में भाई क्या सीखा, क्या उपलब्धि ली है, तो वो तो आगे आता है, उसका सार है अचीवमेंट में। लेकिन यहाँ ये कि मैं अपनी लैंग्वेज से अधिगम, अधिगम जब ही अच्छा होगा जब हमें किसी प्रकार का गम नहीं हो। ये मेरे विचार हैं, ये मेरे दिमाग में आया कि अधिगम अधिगम अधिगम, जब हम लर्निंग की बात करते हैं, सीखने की बात करते हैं, तो ऐसे में ये बड़े टिपिकल वर्ड होते हैं शिक्षा के अधिगम। तो इसको याद रखने के लिए और तरोताजा रहने के लिए हमेशा याद रखो कि जिसको किसी प्रकार का गम नहीं हो उसका अधिगम श्रेष्ठ होता है। जैसे कल हमने परिभाषाओं में कहा कि स्किनर की और जेम्स ड्रेवर की परिभाषाएं पूर्ण एवं श्रेष्ठ है, पूर्ण एवं श्रेष्ठ है, जबकि सबने दिए परिभाषा। तो, तो यहां गम अधिगम, स्नातक अधिस्नातक। तो पहले जब मैं छोटा था तो मैं समझता स्नातक से स्नातक बड़ा होगा, अधिस्नातक, अधि का मतलब नीचे की ओर जाने वाली बात, जब छोटे थे तो कहने का मतलब अधिस्नातक तो एमए होता है, स्नातकोत्तर होता है, और स्नातक केवल ग्रेजुएट होता है। तो गम, गम का मतलब अपन कहते हैं ना, आपको क्या गम है, आप इतने क्यों खोए हुए हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, यहां आप ये बात रखें, शिक्षा और मनोविज्ञान तो हम पढ़ ही रहे हैं कि तनाव रहित फैक्टर तो बाद में अपन पढ़ेंगे ही कि व्यक्ति को तनाव रहित होना चाहिए, पहली बात।
यानी किसी प्रकार की टेंशन से फ्रस्ट्रेशन, भगनासा, द्वंद, जो भी कंफ्लिक्ट अपन जानते हैं, करते हैं, वो हमारे इस लर्निंग पैटर्न में बाधक होता है। और कंपटीशन में तो अथा भंडार है पढ़ने का। आज आज आप देखिए कि इस वीडियो के माध्यम से मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेशन बताना चाहता हूँ। बाकी एसटीसी में बच्चे मनोविज्ञान पढ़ के पास होते हैं, बीएड में भी मनोविज्ञान पास पढ़ पास होते हैं, और एमएड में भी थोड़ा और एक दो बुक्स देखनी पड़ जाती है, ठीक है, अच्छा लिख देते पास हो जाते हैं, फर्स्ट डिवीजन पास हो जाते हैं, एटी परसेंट आ जाते हैं। एम फिल होती है तो भी उसमें भी अच्छा हो जाता है, पीएचडी भी प्रोसेस में आ जाती है, तीन साल नहीं चार साल पांच साल लग जाते हैं। लेकिन कंपटीशन में जो ही मनोविज्ञान का, भूगोल का, साइंस का, जब सिलेबस और उसके कंटेंट पे नजर आती है तो स्टूडेंट एक बार घबरा जाता है। इसकी लैंग्वेज बड़ी कम, जैसे मैंने अब अधिगम, ये भी अपना आप एक नई लैंग्वेज, भाई अब सीखना तो अपन बचपन से क्या सीखा, अपन बचपन सुनते। तो ये खैर मेरे विचार आए कि अधिगम का मतलब आपको गम नहीं हो, तो वाकई में लर्निंग अच्छी रहती है। और जो गम होता है वही तो आदमी को पीछे ले जाता है। कॉन्फिडेंस, वैसे कहते हैं कि मनुष्य का सबसे बड़ा मित्र जो है आत्मबल होता है। आप चींटी राजा और उसकी चींटी कहानी, हम स्पाइडर और किंग की कहानी पढ़ते हैं तो जो स्पाइडर है वो बार बार गिरती, बार बार चढ़ जाती है। तो आत्मबल ही अपना सबसे बड़ा मित्र होता है। और तो इसका भी एक अपना अपना आप में स्टेबिलिटी होती है। तो अब यहाँ बात आती है कि अपन को अपने बच्चों से मतलब होता है, क्योंकि शिक्षा मनोविज्ञान पढ़ रहे हैं, बाकी खैर और जगह अपना हमें तो, तो हम जब शिक्षा के अंदर बात करते हैं तो शिक्षा में तो बालक ही आता है, और बालक का जो बुद्धि है, जो सीखना है, वो हमारे महाभारत से हमने सीखा कि महाभारत भी हमारे इसमें है। Was source of inspiration, Gita and Ramayana are the was source of inspiration for learning and other activities training period. तो हमारे महाभारत से हमने ये सीखा कि जो अभिमन्यु है, अर्जुन पुत्र, उन्होंने माता के गर्भ से ही सीखना प्रारंभ किया। सभी सीखते हैं, लेकिन एक उदाहरण दिया। और चक्रव्यूह के सातों चक्र को, द्वार को भेदने में सक्षम हो जाते हैं, लेकिन उनकी माता को नींद आ गई थी, तो पांचवें चक्र के बाद शायद उनको भेदने की जो पढ़ाई थी वो पूरी नहीं हुई, याद नहीं रही। ऐसा इतिहास में भी है और सुनते भी हैं और सभी के माध्यम से। तो अधिगम अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, और इसको कैसे हम अपने आप में आत्मसात करें। तो प्रिय विद्यार्थियों, बालक जब जन्म लेता है और प्राणी भी, तो उनके बच्चे बड़े असहाय होते हैं, अबोध होते हैं, किसी प्रकार का स्वतः बोध तो है, हिडन टैलेंट तो है, लेकिन कहने उस समय वो असहाय हैं, यानी माता पिता पर निर्भर रहते हैं। अब माता पिता पर निर्भर रहते हैं, फिर धीरे धीरे उनमें चेतना जागृत होती है, और जब चेतना जागृत होती है तो बालक कुछ प्रयास करता है, वो सीखने का दृष्टिकोण बनाता है। स्वतः ही ललक होती है, जन्मजात प्रवृत्ति है, और लर्निंग जन्म से लेके मृत्यु तक हम कुछ न कुछ सीखते रहते हैं। Learning is a life long process. लेकिन मैं इससे पहले आगे जाने से पहले मैं आपको उस स्नेह स्नेह बात पे आता हूं कि बालक में चेतना का विकास होता है, चेतना जागृत होती है और वो बहुत कुछ लालायित रहता है सीखने के लिए। अब उसको स्थायी ज्ञान कैसे होने लगता है, उसका उदाहरण यूनिवर्सल रूप में कि आप देखते हैं कि घर में अपन सुबह और शाम दीपक करते ही हैं। दीपक की लो को बालक देखते देखते उत्सुक हो जाता है और उस पहले तो उसके पास जाता रेंगता रेंगता और कोशिश करता हाथ बढ़ाता है। जो ही दीपक की लो के पास उसका हाथ जाने लगता है और एकदम वापस खींच लेता है, क्योंकि उसे आग का आभास हो जाता है कि ये गर्म चीज है, जला देगी मुझे, और अपने हाथ को खींच लेता है। और दोबारा यदि आप उसको दीपक में पकड़ के भी आप उसको कोशिश करेंगे, ले बेटा आप दीपक आपको हाथ में देते हैं, नहीं रोएगा, अपनी जो भी अभिव्यक्ति है उस जो उम्र मां होगा उसके अनुसार वो अपनी क्रिया अनुक्रिया करेगा, प्रतिक्रिया करेगा और उस दीपक को नहीं छुएगा। ऐसे भी ध्यान रहता है, बहुत सी बार भगोनी वो देखता है आग का, जब वहां आभास नहीं हुआ तो अब देखते हैं घर में आलू या बॉयल करके आपने कुछ रखे कुकर में भगोनी में, बालक को भूल से हाथ लग गया और उसके आभास हो गया कि चल तो दोबारा हो पूछेगा, फिर हाथ लगाएगा, हाथ नहीं लगाएगा, चाहे बड़ा भी हो जाए। तो कहने का मतलब है कि अधिगम एक स्थायी ज्ञान और अनुभव की प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक सीखता है। तो अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने अधिगम को परिभाषित किया और उन्होंने अलग-अलग रूपों से, जैसे स्किनर ने कहा कि व्यवहार में उत्तरोत्तर अनुकूलन की प्रक्रिया ही अधिगम है। व्यवहार में उत्तरोत्तर अनुकूलन की प्रक्रिया ही अधिगम है। ये चार्ल्स ई स्किनर ने दी थी, सी ई स्किनर बोल सकते हो आप शॉर्ट में। तो उत्तरोत्तर बताया गया। क्रॉनबेक ने कहा कि अनुभव के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिलक्षित परिवर्तन की अभी ही अधिगम है। परिवर्तन ही अधिगम है। किसने बताया? क्रॉनबैक ने।
वुडवर्थ ने कहा, नवीन ज्ञान और नवीन प्रतिक्रियाओं को अर्जित करने की प्रक्रिया को अधिगम की प्रक्रिया कहते हैं। इसके अलावा गिलफोर्ड महोदय ने कहा कि सीखना व्यवहार के फलस्वरूप व्यवहार में कोई भी परिवर्तन है। गेने, लर्निंग ऑफ गेने, गैगने वैसे तो जी ए जी एन ई, इसको अपन यूँ बोलते गेने, लेकिन वैसे जो अंग्रेजी वर्जन जी साइलेंट है, बाकी यूँ देखा जाए तो गैंगने। तो गेने ने और लर्निंग ऑफ, बहुत सी जगह जो टॉपिक उसमें लिखा है लर्निंग ऑफ गेने, तो गेने ने मानव संस्कार अथवा क्षमताओं में परिवर्तन जो धारण किया जा सकता है तथा जो केवल वृद्धि की प्रक्रिया को ये देता है, वह मतलब जो है अधिगम है। जो हमारे संस्कार हैं उसको डेवलप करने के लिए गेने ने कहा। ट्रेवर्स महोदय ने कहा कि सीखना एक प्रक्रिया है, किंतु क्या सीखा गया है इस ओर भी हमें वह ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि हमारी बाहरी जो निरीक्षण है किए जा सकने वाली घटना से ही हम आंतरिक क्रिया क्या हो रही है को समझते हैं। बैरेल, सोन तथा स्टीनेर सीखने की परिभाषा ऐसे व्यवहार परिवर्तनों के रूप में देते हैं जो कि उसी प्रकार की स्थितियों में पूर्व व्यवहार के परिणाम स्वरूप होता है, न कि ऐसे परिवर्तन जो इस प्रकार के व्यवहार के शारीरिक परिवर्तनों के कारण होते हैं, जैसे भूख, थकावट, निद्रा, ये सब चीजें क्या है, ये हमें लर्निंग क्यों ले आती है। बालक को भूख लगता है, रोने लग जाता है, नींद आती है, सोने लग जाता है, थकावट होती है, पैर पटकने लग जाता है कि मुझे सोना है, नींद आ रही। ये मतलब आवश्यकता आविष्कार की जननी है। अपन बोलते नहीं बोलते हैं जब कोवे वाली कहानी है कि प्यासा कोवा, थर्स्टी क्राउ, तो उसमें जो मॉरल आता है उसका सारांश उसमें लिखते हैं कि आवश्यकता आविष्कार की जननी है। Necessity is the invention for. तो नेसेसिटी हो, आवश्यकता हो तो ये आविष्कार होगा, इन्वेंशन होगा। तो मेन बात यह कि अधिगम क्या भला है, अधिगम को हम क्यों पढ़ते हैं, अधिगम को हम क्यों चाहते हैं। तो इस प्रकार से हमें प्रिय विद्यार्थियों अधिगम से, इन परिभाषाओं से सीख लेनी चाहिए कि वास्तव में अधिगम जो है किस प्रकार से हमारे को आगे बढ़ाता है।
अब अधिगम की विशेषताएं हैं जिनको भी आपके बहुत इजी है। तो योकम एवं सिम्पसन द्वारा विशेषताएं बताई गई। योकम एवं सिम्पसन, योकम एवं सिम्पसन महोदय ने हमें इनकी विशेषताएं, बहुत सारी विशेषताएं और बहुत इजी इजी है कि सीखना एक विकास है, लर्निंग इज डेवलपमेंट। अधिगम जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, learning is a life long process, पहले भी बोल चुके हैं, एजुकेशन इज प्रोसेस है ना, तो यहाँ लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। अधिगम सार्वभौमिक है, यूनिवर्सलाइजेशन। अपन कहते हैं नमक खा रहा है, तब अपन ने उसको सीखा और बता दिया कि नमक जो है खा रहा है। उदरपातन की बात करते हैं कि ठोस से सीधा गैस बनता है, कपूर को आप जलाते हैं तो सीधा ही वाष्प बन जाता है, तो क्या है? सब्लिमेशन। तो अधिगम क्या है? सार्वभौमिक है। तो ये आपके दिमाग होना चाहिए। अधिगम परिवर्तन है, भाई हमने कुछ सीख लिया तो हमें परिवर्तन आया है। अधिगम अनुकूलन, लर्निंग इज एडजस्टमेंट, और एडजस्टमेंट पे जोर दिया गया है, समायोजन ही सीखना है। जब हमने मान लिया बुरा बुरा सीखा है तो हम समायोजित नहीं हो पाए, वो समायोजित नहीं हो पाएंगे तो हमारी वो शिक्षा नहीं है, अधूरी, अनपढ़ है, फिर अशिक्षित है अपन, है ना। फिर है अधिगम अनुभवों का संगठन है, learning is organisation and experience, अनुभवों का संगठन है। अधिगम उद्देश्यपूर्ण है, लर्निंग इज पर्पजिव, हमारा कोई ऑब्जेक्ट लक्ष्य के बिना तो लर्निंग होता ही नहीं है। बालक को अपन पूछते हैं इसीलिए, बेटा क्या बनना है? डॉक्टर बनूंगा, इंजीनियर बनूंगा, वकील, तो पर्पजिव है ये। और उद्देश्य होना, जिसका कोई उद्देश्य नहीं होता है वो भी मतलब जो है उसकी भी शिक्षा अधूरी होती है। अधिगम विवेकपूर्ण है, learning is rational, learning is rational. अधिगम विवेकपूर्ण है, मतलब विवेक के बिना, कहते हैं ना विद्या ददाति विनयम, विद्या विनम्रता से प्राप्त होती है, तो विवेक नहीं खोना है, कहते हैं ना अविवेकी मत हो, विवेक नहीं खोना है। अधिगम सक्रिय है, एक्टिव रहेंगे तभी अपन सीख पाते हैं, बोले सुस्त मत रहो, एक्टिव रहो, इसलिए प्रार्थना होती है, अपन नीट टाई बेल्ट लगा करके विद्यालय जाते हैं। अधिगम वातावरण की उपज, वातावरण में जो हम देखते हैं सीखते हैं, चिड़िया से हमने सीखा, शेर से हमने सीखा, अच्छी बात भी उसे सीखी। बालक में जो मांसाहार आया, बोले शेर खा रहा है तो आंखें बड़ी चमक रही है, बिल्ली खा रही है बड़ी अच्छी गुर्रा रही है, तो मानव में भी ये चीजें आई, तो वो नेगेटिव पॉजिटिव जो भी अपन है। अधिगम व्यक्ति व सामाजिक दोनों है, पर्सनल भी होता है और समाज से भी, सामाजिक अपन सीखते। अधिगम नया कार्य करता है, अधिगम के द्वारा अपन सीख के कोई भी नई चीज करने की कोशिश करते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, अधिगम की विशेषताएं, अधिगम की परिभाषाएं और अधिगम की भूमिका, कि अधिगम का बालक का उदाहरण समझते हुए कि बालक ऐसा ही होता है और धीरे धीरे उसमें चेतना जागृत होती है और उसके द्वारा बहुत कुछ सीखता है।
और अधिगम को मतलब जो है इस चीज पे आपको बड़े अच्छे से रखना है। और दूसरा इसके जो मेन बातें हैं, परिपक्वता, मैच्योरिटी भी, मतलब उम्र से पहले, इसलिए हम देखा पहले छह साल से पहले एडमिशन नहीं करते थे, अब उसमें अपने थोड़ा सुधार किया, लेकिन इतना भी नहीं कि दो साल का नहीं हो प्लेन भेज दो, डेढ़ साल का नहीं हुआ चलने लग गया तो उसको जो है भाई मैच्योरिटी किस चीज का एक नितांत है। आप कम उम्र में बोले ग्यारह साल में सेकेंडरी पास कर लीजिए, आप उसको आगे डायरेक्ट ट्वेल्थ का देगा और फिर डायरेक्ट बीए का देगा, ऐसा नहीं। इसके भी पीछे साइकोलॉजी इसलिए बनाई गई है कि ना कम ना ज्यादा, ज्यादा उम्र के विद्यार्थी भी कक्षा में हानिकारक होते हैं कि एट्थ क्लास के अंदर आठ पांच तेरह या आठ छह चौदह होने चाहिए मैक्सिमम। अठारह और बीस साल का बच्चा यदि एट्थ क्लास में है तो दूसरे बच्चों पर उसका प्रभाव पड़ेगा। एक आध कोई नहीं पढ़ा और वो अच्छा है तो वो एक बात, तो भी उसमें कुछ एबनॉर्मलिटी है। तो कहने का ना तो कम उम्र होनी चाहिए और ना ज्यादा उम्र होनी चाहिए, एक परिपक्वता और परिपक्वता के आधार पर उसका आईक्यू लेवल और उसकी लर्निंग चलती है। तो ये सारे फैक्टर हम इसमें पढ़ेंगे। अधिगम के सिद्धांत है, अधिगम को प्रभावित करने वाले तत्व है, अधिगम को अलग-अलग प्रयोगों के माध्यम से कि मतलब कॉलर ने क्या प्रयोग किया, थॉर्नडाइक ने क्या प्रयोग किया, बिल्ली और बंदर का, चिंपैंजी का, अलग-अलग, तो हम इन बातों को जानने की कोशिश करेंगे। तो प्रिय विद्यार्थियों, यदि आपको मनोविज्ञान का कल का वीडियो और आज का वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब करें और लोगों को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा भारतवर्ष में और राजस्थान में इन विद्यार्थियों को अपने आप से, आप आजकल व्हाट्सएप फेसबुक का जमाना है, सभी जो है उसको शेयर करें और एक दूसरे से बताएं, जिससे क्या होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान को बांटने की और इच्छा प्रबल होती है और उस ज्ञान को ज़्यादा से ज़्यादा प्रदान करते हुए और हमारे जो रिट का एग्जाम है, चाहे सी टेट का एग्जाम हो और चाहे फर्स्ट ग्रेड हो चाहे सेकंड ग्रेड हो, सभी में मनोविज्ञान रिलेटेड है और मनोविज्ञान वैसे भी अध्यापक के लिए और अन्य मतलब क्षेत्र में भी मनोविज्ञान का उपयोग है। धन्यवाद।